जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है हेमराज और आप देख रहे हैं talk with Hemraj YouTube channel. तो दोस्तों आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी है, उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड में फार्मासिस्ट और जूनियर इंजीनियर सिविल की पोस्ट की भर्ती निकाली गई है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो जैसा आप यहां देख सकते हैं, समूह ग के अंतर्गत ये भर्ती निकाली गई है। आप यहां देख सकते हैं अवर अभियंता प्रशिक्षु जनपद यानी जूनियर इंजीनियर सिविल की पोस्ट है, ठीक है, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए नौ पोस्ट निकाली गई हैं, ओ बी सी कैटेगरी के लिए नौ और एस सी कैटेगरी के लिए छः, एस टी कैटेगरी के लिए एक, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए दो पोस्ट यहाँ निकाली गई हैं। तो टोटल सत्ताईस पोस्ट यहाँ पास निकाली गई हैं, ठीक है, जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए। फार्मासिस्ट के लिए टोटल चार पोस्ट निकाली गई हैं, जिसमें से ओ बी सी कैटेगरी के लिए दो और एस सी के लिए एक और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए एक पोस्ट निकाली गई है। वेतन की अगर बात करें तो जूनियर इंजीनियर सिविल को चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये पर मंथ वेतन दिया जाएगा और फार्मासिस्ट को उनतीस हज़ार आठ सौ रुपये पर मंथ वेतन दिया जाएगा। जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पर एज जो है तो अठारह साल से लेकर चालीस साल रखी गई है। फार्मासिस्ट के लिए अठारह साल से लेकर चालीस साल एज रखी गई है। इसके अलावा आपको एज में छूट भी मिल जाएगी यदि आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं और S C S T O B C category से हैं तो, ठीक है, पाँच वर्ष की आपको एज में छूट मिल जाएगी। आप इस बात को ध्यान में रखें। फिर इसके बाद आपको शैक्षणिक योग्यता देखने के लिए मिल जाएगी। तो यदि आप जूनियर इंजीनियर सिविल की पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं तो यहाँ पर तीन वर्ष का डिप्लोमा मांगा गया है सिविल इंजीनियरिंग में, ठीक है। इसके बाद यदि आप फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं तो डिप्लोमा मांगा गया है फार्मासिस्ट में, ओके। इसके बाद आरक्षण का लाभ तभी आपको मिलेगा यदि आप उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं। यदि आप अदर स्टेट से इन पोस्टों के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में रखा जाएगा। बात हुई क्लियर। फीस के बारे में बात कर लेते हैं। यदि आप S C S T category से बिलोंग करते हैं और उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं तो आपकी फीस आठ सौ छब्बीस रुपये लगेगी। इसके अलावा यदि आप general category, O B C category या ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से हैं या अदर स्टेट से इन पोस्टों के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपकी फीस एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपये लगेगी। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की यहाँ फीस जो है तो बारह रुपये लगेगी, ओके। इसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो जूनियर इंजीनियर सिविल की पोस्ट के लिए यहाँ पास पहले आपका पेपर लिया जाएगा जो तीन घंटे का होगा, ठीक है। यहाँ पास जो आपका पेपर होता है उसके दो पार्ट होते हैं। फर्स्ट पार्ट में आपसे एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे, मतलब कि जो आपने डिप्लोमा में सिविल इंजीनियरिंग डिप्लोमा में जो आप पढ़े हैं उससे एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। हर एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा, वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग भी रहेगी।
और दूसरे पार्ट में आपसे पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। हर एक प्रश्न एक नंबर का रहेगा। सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान और रीजनिंग से प्रश्न पूछे जाएंगे। वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग रहेगी। ठीक है, तो टोटल आपका दो सौ नंबर का पेपर होने वाला है। तीन घंटे आपको समय दिया जाएगा। आपका यहाँ पास फाइनल मेरिट लिस्ट जो है तो इसी बेस पर तैयार होने वाली है। मतलब कि आपका यहाँ पास जो पेपर होगा उसमें जो आप नंबर पाए हैं उसी के बेस पर आपका यहाँ पास सिलेक्शन होने वाला है। फाइनल मेरिट लिस्ट इसी बेस पर तैयार की जाएगी। फार्मासिस्ट की पोस्ट का भी सिलेक्शन प्रोसेस वही है। आप जो एग्जाम में नंबर पाएंगे उसी आधार पर आपका यहाँ पास सिलेक्शन किया जाएगा। आपका तीन घंटे का पेपर होगा और फार्मासिस्ट के डिप्लोमा में जो आप पढ़े हैं उससे एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। हर एक प्रश्न एक नंबर का होगा। वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग रहेगी। ठीक है, और दूसरे पार्ट में आपसे पचास प्रश्न पूछे जाएंगे। सामान्य हिंदी, सामान्य ज्ञान और रीजनिंग से प्रश्न पूछे जाएंगे। हर एक प्रश्न एक नंबर का, वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग रहेगी। आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट जो है तो सी बी टी में जो आप नंबर पाए हैं उसके आधार पर तैयार की जाएगी। ठीक है, और इसी आधार पर आपका फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। इसके बाद ये देख लेते हैं कि आप इन पोस्टों के लिए कब से आवेदन कर सकते हैं। तो आप इन पोस्टों के लिए आवेदन उनतीस अगस्त दो हज़ार बाईस से कर सकते हैं और उन्नीस सितंबर दो हज़ार बाईस लास्ट डेट रखी गई है। तो यदि आप एलिजिबल हैं तो आप इन पोस्टों के लिए आवेदन कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।